राजस्थान में ओले और बरसात की खबरों से sarson के घटते दामों में रुकावट आई है। कई क्षेत्रों में sarson की खड़ी फसल को नुकसान की खबर भी आ रही है। इंदौर मंडी में भी sarson में औसतन 50 से 100 रुपए तक की बढ़ोतरी हुई है। आने वाले समय में sarson की तेजी मंदी काफी हद तक मौसम पर निर्भर करेंगी। नई फसल से पहले पुराने माल की डिमांड के सपोर्ट से sarson को थोड़ा सहारा मिल सकता है। माना जा रहा है कि नई फसल के आने से पहले sarson में कुछ बड़े सटोरियों बाजार में उतार चढ़ाव की स्थिति बना सकते हैं। दूसरी ओर सोयाबीन की आवक मंडियों में पर्याप्त मात्रा में नहीं होने और प्लांटों की अच्छी लेवाली रहने से सोयाबीन की कीमतों में कुछ मजबूती देखने को मिली है। प्लांट खरीदी भाव 20 से 25 रुपए प्रति क्विंटल तक ऊंचे बोले गए, जिसके चलते प्लांटों को सोयाबीन ऊंचे दामों पर मिलने से उन्होंने सोया तेल कम दाम पर बिकवाली रोक दी है, जिससे गुरुवार को सोयाबीन तेल के दाम में तेजी देखने को मिली। हालांकि व्यापारिक धारणा ज्यादा तेजी की नहीं है, क्योंकि विदेशी खाद्य तेल बाजार कमजोरी के संकेत दे रहा है। Bureau report, Market Times TV.